Hello everyone, this is Manmohan Tiwari and your channel financial pandit. एक नए वीडियो के साथ मैं फिर आया हूँ। हर एक दिन Mutual fund और इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड आपके लिए वीडियो लेके आता हूँ। वाकई में आप चाहते हो वीडियो का अपडेशन सबसे पहले मिले, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो, लाइक और शेयर करना ना भूलो। आज वीडियो में हम क्या बात करेंगे, देखो Parag Parikh Flexi Cap mutual fund की बात करें तो अब वहाँ पे आप लमसम नहीं कर सकते हो, कोई भी फ्रेश इन्वेस्टमेंट उस Mutual fund में अब नहीं कर सकते हो। एग्जैक्टली, मैंने रीजन ऑलरेडी आपको बताया है कि इंटरनेशनल एक्सपोजर है वैसे fund में और सेबी के गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग अब इस fund में कोई भी फ्रेश इन्वेस्टमेंट नहीं होगा। तो बहुत ऐसे इन्वेस्टर हैं जो क्वेरी जनरेट कर रहे हैं कि आखिर कौन सा अल्टरनेटिव fund है Parag Parikh Flexi Cap mutual fund के जगह वैसे कौन से fund को हम अपने portfolio में जगह दे सकते हैं। देखो Parag Parikh Flexi Cap mutual fund की बात करूं तो इंटरनेशनल एक्सपोजर ऑलमोस्ट आप 25 से 35% के बीच में देख सकते हो। लेकिन हाँ, इस कैटेगरी में कोई ऐसा fund नहीं है जिसमें इंटरनेशनल एक्सपोजर भी हो। लेकिन हम ये कह सकते हैं कि इस कैटेगरी में वैसे fund का सिलेक्शन कर सकते हैं जो इसके आसपास, जो इसके आसपास हो। It means कि रिटर्न के मामले भी काफ़ी स्ट्रांग हो और देखा जाए डाउन साइड प्रोटेक्शन और जो कंसिस्टेंसी है रिटर्न का वो भी स्ट्रांग हो। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे कि Parag Parikh Flexi Cap mutual fund का क्या अल्टरनेट ऑप्शन है, हम कौन से fund को जगह दे सकते हैं अपने portfolio में। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले वाकई में आप अपना portfolio Design करवाना चाहते हो, अपने portfolio को लेके काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो कि कौन सा fund सही है या गलत है, या फिर आप अपने portfolio में कुछ ऐसा प्लान करना चाहते हो, चाहे वो Retirement Planning हो, चाहे कोई गोल बेस्ड आपका इन्वेस्टमेंट हो, तो आप अगर इन सारी बातों को लेके काफ़ी कंफ्यूज हैं तो मेरे से जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके डिटेल चेक करें और उसके साथ ही साथ वहाँ WhatsApp नंबर के थ्रू मेरे साथ जुड़ सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Parag Parikh Flexi Cap mutual fund की बात करें तो रिटर्न के मामले में काफ़ी स्ट्रॉन्ग fund है और मैं आज आपके सामने दो Mutual fund रखूंगा इस कैटेगरी का। अगर वाकई में आपके portfolio में कोई फ्लेक्सी कैप fund का रिक्वायरमेंट है तो आप इन दो fund में से किसी एक fund को जगह दे सकते हो। लेकिन वीडियो के लास्ट में मैं ये भी बताऊंगा कि किन लोगों को फ्लेक्सी कैप Mutual fund अपने portfolio में ऐड नहीं करना चाहिए, और मैं ये भी बताऊंगा कि अगर आप already Parag Parikh Flexi Cap mutual fund के साथ जुड़े हो तो आपको यहाँ पे क्या डिसीजन लेना चाहिए। चलिए सबसे पहले वो कौन सा Mutual fund है मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। फर्स्ट मैं अगर बताऊं तो यहाँ पे Canara Robeco Flexi Cap mutual fund को आपके सामने रखूंगा। कुल मिला के अगर रिटर्न की बात करें तो इस Mutual fund ने हमेशा एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिया है। It means कि अपने कैटेगरी एवरेज और बेंचमार्क के परफॉर्मेंस को बीट किया है। सिर्फ एक साल के डाटा को देखें तो थोड़ा सा पिछड़ता हुआ नजर आ रहा है, नहीं तो 3 साल, 2 साल और 5 साल के डाटा पे ये देखने को मिल रहा है कि ये Mutual fund हमेशा अपने कैटेगरी एवरेज और बेंचमार्क के परफॉर्मेंस को बीट कर रहा है। तो अगर आपके portfolio में कोई फ्लेक्सी कैप Mutual fund की रिक्वायरमेंट है तो आप इस Mutual fund को जगह दे सकते हो। दूसरे नंबर पे अगर मैं आपके सामने डाटा रखूं तो PGIM India Flexi Cap mutual fund है।
देखो, ये फंड भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। अगर देखा जाए तो Parag Parikh flexi cap mutual fund से रिटर्न के मामले में काफ़ी मिलता जुलता है, लेकिन थोड़ा सा इसमें अप्स और डाउन्स काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं। लेकिन रिटर्न की बात करें तो इस Mutual fund, चाहे आप एक साल, तीन साल और पाँच साल के डाटा को देखो, इसने हमेशा अपने कैटेगरी एवरेज के रिटर्न को बीट किया है। और यही नहीं, अगर रैंक विद इन कैटेगरी की बात करें तो ये Mutual fund हमेशा आपको अंडर टेन रैंक देखने को मिलेगा। और यही नहीं, अगर हम इसके बेंचमार्क से कंपेयर करें रिटर्न का, तो ये भी देखने को मिला है कि ये Mutual fund हमेशा अपने बेंचमार्क के परफॉर्मेंस को बीट किया है। कुल मिला के ये मैं आपको दूसरा ऑप्शन दूंगा अगर आपके पोर्टफोलियो में कोई फ्लेक्सी कैप Mutual fund की रिक्वायरमेंट है। एक और भी ऑप्शन है जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, क्वांट फ्लेक्सी कैप fund, लेकिन इसमें एक डिमेरिट्स है जो मैं आपको बताना चाहता हूं, क्योंकि बहुत ऐसे इन्वेस्टर हैं जो कमेंट बॉक्स में जरूर क्वेरी करेंगे कि आपने quant flexi cap mutual fund को जगह क्यों नहीं दिया। देखो, सबसे बड़ा रीजन है ये Mutual fund रिटर्न तो दे रहा है, एग्जैक्टली अच्छा रिटर्न दे रहा है, लेकिन अगर इसके एक्सपेंसेस रेशियो को देखें तो ऑलमोस्ट 2.39% का एक्सपेंसेस रेशियो काफ़ी ज़्यादा है, एग्जैक्टली काफ़ी ज़्यादा है। ढाई से तीन परसेंट का सिर्फ आप एक्सपेंसेस रेशियो सालाना दे रहे हो। अगर ये Mutual fund सालाना अगर आपको 18% का रिटर्न दे रहा है तो एक्चुअली में आपका जो रिटर्न है वो 14 से 15% के करीब में है। तो इसलिए मैंने इस Mutual fund को जगह नहीं दिया है। हालांकि रिटर्न के मामले में ये स्ट्रॉन्ग Mutual fund है, वाकई में अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है, लेकिन सिर्फ एक्सपेंसेस रेशियो के चलते मैंने इस Mutual fund को स्किप किया है। मैंने जो दो Mutual fund बताए हैं, कैनरा आपको फ्लेक्सी कैप और यहाँ पे PGIM flexi cap mutual fund, इन दोनों का एक्सपेंसेस रेशियो देखोगे तो काफ़ी कम है। जैसे कि अगर मैं PGIM India flexi cap fund की बात करें तो एक्सपेंसेस रेशियो सिर्फ 0.39% के करीब में है। कैनरा आपको फ्लेक्सी कैप fund की बात करें तो 0.55% के करीब में है। और एयूएम की बात करें तो पीजीआईएम का जो एयूएम है वो 3,302 करोड़ है और जबकि कैनरा रेपको का छः हज़ार पाँच सौ अंठानवे करोड़ का टोटल एयूएम है। तो ये डाटा है, एक्सपेंसेस रेशियो काफ़ी सस्ता है अगर हम quant flexi cap mutual fund से कंपेयर करें। और अगर हम Parag Parikh flexi cap mutual fund से भी एक्सपेंसेस रेशियो कंपेयर करें तो यहाँ पे थोड़ा आपको सस्ता देखने को मिल रहा है। कुल मिला के आपको ये तो समझ में आ गया कि अगर फ्लेक्सी कैप Mutual fund का रिक्वायरमेंट है आपके पोर्टफोलियो में तो कौन से Mutual fund को जगह देना है। अब मैं इन्वेस्टर को ये भी बताना चाहता हूँ कि अगर देखो आपके पोर्टफोलियो में मल्टी कैप Mutual fund है तो यहाँ पे कोई ज़रूरी नहीं है कि फ्लेक्सी कैप Mutual fund को ऐड करो। हो सकता है कि ओवरलैप का परसेंटेज ज़्यादा हो। अगर आप देखोगे मल्टी कैप और फ्लेक्सी कैप Mutual fund से तो लार्ज कैप का परसेंटेज थोड़ा सा मैच कर सकता है, जिसके चलते ओवरलैपिंग का परसेंटेज देखने को मिल सकता है। तो मैं इन्वेस्टर को ये भी एडवाइस करूंगा कि मल्टी कैप ऑलरेडी है तो फ्लेक्सी कैप तो ऐड नहीं करना है। दूसरी बात मैं आपको यहाँ पे एडवाइस करना चाहता हूँ, आपके पोर्टफोलियो में already Parag Parikh flexi cap mutual fund है, एग्जैक्टली आपने पहले इन्वेस्टमेंट किया तो आपके पोर्टफोलियो में ऑलरेडी है, तो आपको उसके साथ ही कंटिन्यू करना है। फ्यूचर में हो सकता है कि आने वाले कुछ दिनों में आपको फिर से एसआईपी और लमसम का ऑप्शन देखने को मिले। तो ऐसे में जब अगर आप ऑलरेडी इन्वेस्टेड हो तो वो तो एसआईपी आपका पुराना चलेगा ही चलेगा। अब ये गलती आपको नहीं करना है कि कोई और फ्लेक्सी कैप Mutual fund अपने portfolio में ऐड करो। जो investor already Parag Parikh flexi cap mutual fund के साथ जुड़े हैं, बने रहे, आपको कोई भी यहाँ पे नेगेटिव डिसीजन नहीं लेना है। इस फंड के अगेंस्ट जाके कोई भी ऐसा डिसीजन नहीं लेना है जिसके चलते आपके portfolio में नुकसान भी हो। क्योंकि बहुत ऐसे इन्वेस्टर हैं मेरे से क्वेरी कर रहे हैं कि सर अब तो Parag Parikh flexi cap mutual fund में लमसम तो कर नहीं सकते, तो क्या इसके जगह कोई और flexi cap mutual fund add करें? जी नहीं, ये गलती नहीं करना है। आप Parag Parikh flexi cap mutual fund के साथ बने हुए हैं तो कोई भी mutual fund flexi cap category का आप ऐड ना करें। हाँ, अगर आपके portfolio में कोई और कैटेगरी के Mutual fund की रिक्वायरमेंट है तो वो आप ऐड करें। बहुत ही समराइज करके अगर मैं आपके सामने डाटा रखूं कि अगर आपके portfolio में फ्लेक्सी कैप Mutual fund की रिक्वायरमेंट है, आप अभी अभी भी अपना portfolio Design किए हो, तो आप एक flexi cap mutual fund add कर सकते हो, जैसा कि मैंने आपके पास दो ऑप्शन दिया है। मल्टी कैप ऑलरेडी है आपके portfolio में, कोई ज़रूरी नहीं है कि flexi cap mutual fund add करना है। अगर आपके portfolio में Parag Parikh flexi cap mutual fund है, बने रहें उसके साथ, कोई और flexi cap mutual fund add नहीं करना है। तो ये था पूरा समराइज, एग्जैक्टली आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा था। आने वाले टाइम में मैं बहुत सारी वीडियो लेके आऊँगा। एक हम्बल रिक्वेस्ट, अभी तक चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब, लाइक और शेयर तो अभी स्टार्ट करें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।